नमस्ते दोस्तों स्वागत है आपका मेरी चैनल में जिसका नाम है संचिता क्राफ्ट शॉप आज के वीडियो में आप क्रोशिया की बेसिक स्टिचेज सीखेंगे मैं ये वीडियो बिल्कुल डिटेल में बना रही हूँ इसलिए पार्ट्स में बनाऊंगी आज का वीडियो फर्स पार्ट है तो फ्रेंट्स सबसे पहले बेसिक क्रोशिया सीखने के लिए हमें चाही एक क्रोशिया होक मैं यहाँ पर पोनी ब्राल की 4 mm की क्रोशिया होक लिए है और हमें चाही ओन तो सबसे पहला जो हमें क्रोशिय में बनाना होता है वो है एक starting knot या आप कह सकते हैं first knot या slip knot तो इसे बनाने के लिए हम simply इस उन को इस तरह से लेंगे और इसे twist करके इस तरह से एक loop बनाएंगे फिर जो छोटा वाला धागा है उसे हम पीछे की तरफ ले जाएंगे इस तरह स देखिए और अब हम अपने क्रोशिया हुप को इस लूप के अंदर डाल के इस सिर्फ इस उन को उपर के तरफ लेंगे इस तरह से हमने लिया और अब इन दोनों उन को ऐसे पकड़ के हमें से कीच देंगे तो यह हमारा बन गया slip knot यह देखिए इसे हमें टाइट कर दिया तो यह हमारा slip knot है अब हम सीखेंगे कि हम उन को हाथ में किस तरह से लपेटें ताकि यह इसली हम क्रोशिया बना सके तो देखिए मैं तो इस तरह से पकड़ती हूं इस तरह से पहले इस उंगली में ऐसे लेती हूं और इस तरह से ऐसे ट्विस्ट करके पकड़ती हूं इस इस तरह से मुझे ईजी लगता है नेक्स्ट हम बनाएंगे हमारी स्टार्टिंग चीन या इसे फाउंडेशन चेन भी कहते हैं तो सबसे पहले हमें इस नौट है इससे पकड़ना है और इस उन में थोड़ा सा खिचाव रखना है अब हुक पे उन को लपेट के इस लूप म निकालिए फिर हुक पे उन को लपेटिए और लूप में से बाहर निकालिए इस तरह से हमारा फाउंडेशन चीन बनेगा देखे हैं अब हम काउन करते हैं यह एक दो टीन चार पांच छे साथ आठ नौग दस ग्यारा तो मैंने अभी 11 चीन बनाए इस तरह से आपको फाउंडेशन चीन या स्टार्टिंग चीन बनानी है तो चलिए अब सीखते हैं सिंगल क्रोशिया सिंगल क्रोशिया बनाने के के लिए हमें starting में फांडेअशन चेन बनानी हुती है। हमें जितना लंबा सिंगल क्रोश्य का ब्लॉक बनाना है सपोस मैं दस फंदों का सिंगल क्रोश्य का ब्लॉक बनाना चाहती हूं तो 10 plays 1 browse change लेने होंगे यानि की 11 चेन्स अमें लेने होंगे तब ही हमारे पास 10 chains का या 10 fund का एक block बनेगा single crochet का तो देखी मैंने पहले ही आपको दिखाया कि मैंने 11 chains बनाया है तो चलिए देखते हैं कि हम single crochet कैसे बनाते हैं hook के उपर जो हमारा fund होता है उसे हम कभी भी नहीं गिनते हैं तो इसे हम fund मत गिनिये इसके बाद जो पहला chain है हम उसे छोड़ देंगे और उसके बाद next chain से हम single crochet बनाना शुरू करेंगे इसलिए हमने plus one किया था 10 fund है हमारे पास 10 plus 1 हमने किया है वो एक supporting chain है उसे हम छोड़ देंगे उसे छोड़ कर next वाले से हम शुरू करेंगे तो देखिए यह हमारे पास chain है तो हमने next chain के उपर एक उन के नीचे से hook को insert किया इसमें एक उन फसाया लूप के अंदर से खीचा और अब इन दोनों loops को एक उन लेकर खीच के इसे single crochet कम्प्लीट करेंगे देखिए फिर से देखते हैं next chain पर हम डालते हैं यह हमारा next chain है यह वाला इसमें हम hook को insert करेंगे hook पर एक उन फसायेंगे इसे खीचेंगे अब हमारे पास hook पर दो फंदे हो जाएंगे फिर से हम उन खीचेंगे और दोनों में इसे निकाल देंगे तो यह हो गया हमारा दूसरा single crochet देखिए इसी तरह से में सारी single crochet बना लेती हूं देखिए अभी आखरी chain पर पहुँच गए है इसमें भी insert करेंगे लूप खीचेंगे और दो में से निकाल देंगे तो यह हमारा बन गया पहला single crochet का line अगर अब हम इसे गिने तो हमारे पास 10 फंदे होंगे देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस यह दस तो 10 फंदे हमारे पास बन गए तो मान लेजिए friends आप लोगों के पास एक बहुत लंबी chain है यह तो मैंने बस 10 फंदे की chain ली है मान लेजिए आप एक लंबा शॉल बना रहे हैं या मफलर बना रहे हैं तो आपके पास 200 chains हैं या उससे भी जादा chains है तो कभी-कभी आप confused हो सकते हैं कि आपका last आखरी chain कौन सा है तो इसलिए आप क्या कर सकते हैं हर रोग के first chain पे या फिर हर रोग के आखरी chain पे आप एक marker लगा सकते हैं तो देखिए मेरे पास ये marker का packet है ये भी pony brand का ही है देखिए और हम इस आखरी chain पे एक marker लगा सकते हैं देखिए हमने आखरी chain पे ये marker लगा लिया अगर आपके पास मारकर नहीं है तो कोई बात नहीं आप किसी भी दूसरे रंग की उन का एक छोटा सा टुकड़ा ले लीजिए और उसे लास्ट स्टिच पे फसा दीजिए तो मारकर लगाने से हम कन्फ्यूज नहीं होंगे कि हमारा आखरी चेन कौन सा है तो देखे हमने पहली रो बनाई है सिंगल क्रोशे कि अब मैं आपको दिखाती हूँ कि अगला रो कैसे शुरू करते हैं तो नेक्स्ट रो बनाने के लिए हमें पहले एक चेन बनाना है और हमें इस वर्क को पलट देना है इस तरह से पलट दीजिए ये देखे अब पलटने के बाद जो पहला हमारा स्टिच था वहाँ पे हमें पहला सिंगल क्रोशे बनाना है बिल्कुल वैसे ही इंसर्ट किया लूप को कीचा और उपर से दोनों को कीच दिया अब की बाद जब हम इंसर्ट कर रहे हैं तो हम दोनों लूप में से इंसर्ट कर रहे हैं क्यूंकि हमने शुरुवात में चेन में इंसर्ट किया था तो इसलिए हमने दो ऊन में इंसर्ट नहीं किया था अब क्यूंकि हमारी पहली रो बन गई है स्टिच हमारे पास है इसलिए हम इन दोनों में इंसर्ट कर रहे हैं कभी-कभी आप English written patterns में देखेंगे, उसमें लिखा होता है front loop single crochet, अगर ऐसा mention किया हुआ हो, तभी आप इस दोनों loop में से सिर्फ front loop वाले own में ही insert करेंगे, वैसे generally हम single crochet की row बनाते हैं, तो दोनों में से ही insert करते हैं, यह देखिए, अब हम अपने last stitch पे आ गए है, इस वाले प 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, फिर नया row बनाने से पहले last stitch पे marker डाल दे, तो देखिए friends, जिस तरह से मैंने आप लोगों को row number 2 बनाना बताया, उसी तरह से मैंने row 3 और row 4 बनाया है, और ऐसा लगेगा आपका single crochet का block अगर आप बनाएंगे, देखिए, ऐसा लगेगा design, तो बस आज के वीडियो में इतना ही, next वीडियो में बागी के basic stitches हम सीखेंगे, आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए useful होगा, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को like कीजिए, share कीजिए और मेरे चैनल को subscribe कर दीजिए, do something creative everyday, thank you